नमस्कार साथियों, तो आज है फर्स्ट जून 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दिग्गज कंपनी NHPC लिमिटेड की शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। दोस्तों आप लोगों को मैं क्यों बार बार बोलता हूं कि देखिए पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए। वो जो मैं आपको एक फार्मूला शेयर भी करता हूं कि देखिए P is equal to P is equal to P, यानी पेशेंस आप रखेंगे, बदले में मार्केट आपको प्रॉफिट देगा, प्रॉफिट देगा तभी पैसा बनेगा। ये बहुत ही सिंपल, बेसिक एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, खास करके न्यू इन्वेस्टर्स के लिए। तो आपने देखा होगा लास्ट डे शेयर में सीधा सीधा ब्रेकआउट हुआ, जो लेवल्स पे लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा स्ट्रगल कर रहा था शेयर 105, 106 के आसपास, उस लेवल को एकदम से ब्रेकआउट देके उसके काफ़ी ऊपर जाके शेयर क्लोजिंग भी दिया एक सौ आठ रुपये पे, लगभग 6.88% तेज़ी के साथ। इस वजह से आपको बार बार बोलता था कि कंपनी में कोई फॉल्ट नहीं है, शेयर हो सकता है कि कुछ महीने कुछ हफ्ता कंसोलिडेट करे, करने दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, पेशेंस रखिए, समय आएगा ब्रेकआउट दे देगा। और मेरा अनुमान अगर सटीक निकला दोस्तों, ये शेयर नेक्स्ट कुछ महीनों के अंदर आपने देखा कि डेढ़ सौ तक भी पहुंच सकता है। आइए अब एक एक करके बात करेंगे कि लास्ट डे अचानक से ब्रेकआउट कैसे हुआ, उसके साथ साथ कुछ और भी इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आया वो भी चर्चा करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है NHPC लिमिटेड की शेयर्स को लेके, आइए ये पूरा जानकारी आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा। तो सबसे पहले चलिए देख लेते हैं लास्ट डे यानी शुक्रवार के दिन शेयर के अंदर ऐसे सडनली ब्रेकआउट कैसे हो गया। तो उसके पीछे रीजन दोस्तों ये न्यूज़ है, जो कि ऑलरेडी मैं आपको थर्सडे यानी बृहस्पतिवार रात की एक वीडियो में इन्फॉर्म कर दिया था कि ये न्यूज़ आया, नेक्स्ट डे इंपैक्ट देखने को मिलेगा काफ़ी पॉजिटिवली। अब एकदम से ब्रेकआउट दे दिया, ये तो अच्छी बात है। तो दोस्तों न्यूज़ कुछ ऐसा था कि BHEL issues tender for 300 megawatt floating solar project in Odisha for NHPC। तो भेल जो कि एक लिस्टेड कंपनी है, डिफेंस सेक्टर की कंपनी, साथ ही साथ और भी बहुत सारे सेक्टर में कंपनी काम करता है, NHPC के लिए टेंडर इशू किया, मतलब पर्टिकुलरली NHPC के लिए, दूसरे और कोई कंपनी नहीं। कितने? 300 मेगावाट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट। अब देखिए ये जो सोलर प्रोजेक्ट है आज की डेट में बहुत डिमांड पे है, खास करके गवर्नमेंट की पॉलिसीज एंड हमने देखा स्कीम्स लगातार सपोर्ट कर रहा है। अब कितने करोड़ की ये प्रोजेक्ट है वो तो अभी कंपनी डिस्क्लोज नहीं किया या अनाउंसमेंट नहीं किया, but 300 megawatt floating solar project मतलब काफ़ी बड़े रकम के आप यहाँ पे पकड़ लीजिए रफली, ठीक है। और जिसके चलते एकदम से शेयर में ब्रेकआउट हुआ। और कल यानी बाजार क्लोज हो जाने के बाद थर्टी फर्स्ट को दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट अपडेट आया, यह है दोस्तों news, NHPC invites bid for 1.2 gigawatt. यहाँ अच्छा, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा पॉज करके बता के रखना चाहता हूँ, 1.2 गीगावाट मतलब इसको अगर हम मेगावाट की यूनिट में कन्वर्ट करें 1200 मेगावाट।
एक गीगावाट मतलब हज़ार मेगावाट और 1.2 गीगावाट मतलब 1200 megawatt. ISTC connected solar power project. जी हाँ दोस्तों, NHPC इस बार इनवाइट किया दूसरे कंपनी को लगभग 1.2 गीगावाट ये जो सोलर पावर प्रोजेक्ट है इसको करने के लिए। अब इसके थ्रू क्या होगा, अच्छा पहले एक और चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे जो भी सारे कंपनीज हैं इंटरेस्टेड रहेगा 29 जून के पहले यहाँ पे बीडिंग करना पड़ेगा, यही इसका आखिरी दिन है सबमिशन का। तो इसके थ्रू एक तो देखिए कंपनी के हाथ में लगातार प्रोजेक्ट आता जा रहा है, कंपनी भी दूसरे कंपनी को यहाँ पे ऑफर कर रहा है, इशू कर रहा है टेंडर। उसके साथ साथ कंपनी के हाथ में जो बहुत इंपॉर्टेंट पैसा आ जाएगा, एकदम सॉलिड कैश आ जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो I think इसका इंपैक्ट भी आपको नेक्स्ट डे जब बाजार ओपन होगा यानी थर्ड जून के दिन जरूर देखने को मिलेगा मार्केट में। अब ये तो चलो कुछ भी नहीं है, एक और न्यूज़ के ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ, चलिए पीडीएफ करूँ, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो मैं पीडीएफ के ऊपर आ चुका हूँ, NHPC लिमिटेड द्वारा एक्सचेंज को इन्फॉर्म किया। पहले आप देख लीजिए इस न्यूज़ की सब्जेक्ट क्या है, ये है intimation for participation in the investors conference. जी हाँ दोस्तों, बड़े इन्वेस्टर्स को दोस्तों यहाँ पे मतलब बड़े इन्वेस्टर्स के साथ यहाँ पे बातचीत होगा NHPC के मैनेजमेंट पर। कब होगा पहले आप देख लीजिए, ट्यूसडे फोर्थ जून। अब देखिए ऑब्वियसली फोर्थ जून एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट है because election की रिजल्ट, इलेक्शन की रिजल्ट के साथ ऑब्वियसली पीएसयू कंपनी की शेयर की बहुत गहरा कनेक्शन है। कुछ भी हुआ इंपैक्ट आपको सीधा सीधा देखने को मिलेगा शेयर में। ऊपर से दोस्तों यहाँ पे उस दिन फोर्थ जून के दिन ट्यूसडे यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस होगा, किसके साथ, मिराई एसेट कैपिटल मार्केट। उसके नेक्स्ट डे फिफ्थ जून आप देख लीजिए वेडनेसडे बुधवार के दिन एक और दोस्तों यहाँ पे fund company BofA, BofA security, BofA का फुल नेम है बैंक ऑफ अमेरिका, इसके साथ भी यहाँ पे कॉन्फ्रेंस मीटिंग होगा। उसके बाद देखिए सिक्स जून, जो कि मैं वीडियो की थंबनेल पे यूज किया सिक्स जून, तो बेसिकली सिक्स जून दोस्तों आखिरी मीटिंग होगा। फोर्थ जून से ये मीटिंग शुरुआत हो जाएगा और आखिरी मीटिंग किसके साथ होगा, सिस्टमैटिक्स ग्रुप, ये भी एक फंड कंपनी है, renewable energy conference in Mumbai. तो ये तीनों मीटिंग दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है because ये तीनों जो बड़े-बड़े फंड या एसेट मैनेजमेंट कंपनीज है इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहा है NHPC के अंदर। और ये तीनों मीटिंग मैं बोलूँगा, आप सभी को रिक्वेस्ट करूँगा दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया करके रख दीजिए। ये जैसे ही मीटिंग के आउटकम निकल जाएगा तुरंत मैं आपको इसी चैनल को वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। ओके, तो अब चलिए मैं आपको फिर से आपके ब्राउजर के ऊपर लेके चलता हूँ। कॉन्ट्रैक्ट के बारे में हमने थोड़ा चर्चा कर लिया। अब बात यह कि देखिए कंपनी की इस बार परफॉर्मेंस भी मैं खुद एग्री कर रहा हूँ कि उतना अच्छा नहीं था, but at the same time ये भी आपके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा, कंपनी की अक्सर हमने देखा कि क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर का रिजल्ट थोड़ा ख़राब ही होता है, इसके पहले भी आप देख लीजिए। और क्वार्टर वन और क्वार्टर टू कंपनी की बेस्ट रिजल्ट होता है, यानी जून और सितंबर क्वार्टर। आप पूछेंगे ऐसे कैसे, अब देखिए ये चीज़ भी आपको पहले समझने की जरूरत है। NHPC यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर के ऊपर काम करने वाली company, hydro electric power basically river के ऊपर जो डैम्प होता है ना उस, उसके ऊपर फिट करके उसको किया जाता है, ठीक है। और सर्दी के मौसम पे या एकदम टाइट गर्मी पे रिवर का जो फ्लो है पानी का वो काफ़ी कम होता है और ख़ास करके मानसून पे मानसून पे, ठीक है, फ्लो जो है वो बढ़ जाता है। जिसके चलते हमने देखा कि NHPC का जो परफॉर्मेंस है, अक्सर आपने देखा होगा कि जून क्वार्टर पे या सितंबर क्वार्टर में बहुत अच्छा देखने को मिलता है। इसके पीछे रीज़न बेसिकली यही है, ठीक है। और लास्ट है दोस्तों, एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। लिटरली बोल रहा हूँ कि इतना बढ़िया कारोबार हुआ ना, नेक्स्ट डे मेरा अगर अनुमान सही निकला तो इसमें एक बहुत बड़ा गैप ओपनिंग हो सकता है। Because देखिए लास्ट एक तो शेयर में ब्रेकआउट भी हुआ और नेक्स्ट डे सोमवार के लिए सात लाख इक्यानबे हजार के ऊपर शेयर अभी से ही बाइंग साइड में मॉडल लग चुका है। और ऊपर से वॉल्यूम देखिए भाई साहब, अब इसको देख के तो लग रहा है कि देखिए बड़े इन्वेस्टर्स खूब माल उठा रहा है। 59.69 करोड़, ऑलमोस्ट 60 करोड़ के आसपास दोस्तों शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरी का पहले परसेंटेज देख लीजिए, नॉर्मल डे पे 30%, 35% अक्सर आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, उतना डिलीवरी होता है। बट लास्ट डे एक तो ह्यूज वॉल्यूम, ऊपर से ये मॉडल लग चुका है बाइंग साइड में, ऊपर से डिलीवरेबल परसेंटेज 58.86%। तो इसके थ्रू देखिए बहुत अच्छे से समझ आ रहा है कि बड़े इन्वेस्टर्स जो है इसमें खूब माल उठा रहा है। ऊपर से देखिए फोर्थ जून आपकी इलेक्शन की रिजल्ट है, पीएसयू सेक्टर बहुत ही फोकस में रहने वाला सेक्टर होने जा रहा है मंगलवार के दिन, है ना। तो कहीं ना कहीं देखा जाए, जिस वजह से मैं आपको मैं बार बार इसके पहले भी कहा था, पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए, कोई इसका कोई ऑल्टरनेशन है ही नहीं पेशेंस के अलावा, ठीक है। ओके, तो बहुत सारी यहाँ पे हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिया। बात करेंगे थोड़ा टेक्निकल लैंग्वेज से कि कहाँ पे आपको एंट्री लेना चाहिए, क्या सपोर्ट लेवल है, क्या रेजिस्टेंस। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ। या NHPC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज पाने के लिए। देखिए आपके लिए तो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, मैं आपको अक्सर बता देता हूँ कि ये ये शेयर यहाँ पे एंट्री लेना चाहिए ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है। तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। ओके, तो देखिए NHPC की शेयर में ब्रेकआउट जरूर हुआ, बट शेयर का जो आरएसआई इंडेक्स है वो अभी भी ओवरबॉट जोन पे नहीं है, 64.87 के आसपास आरएसआई इंडेक्स। नीचे की तरफ जो लेवल पे बार बार हमने देखा था NHPC की शेयर को सपोर्ट मिला था वह है 20 डेज की EMA, EMA for exponential moving average, यानी ब्लू कलर की लाइन। यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर में एकदम से सडनली तेजी के बाद जब बाजार में थोड़ा थोड़ा करेक्शन हुआ था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, इसके ऊपर देखिए हर बार सपोर्ट मिला, 100 के नीचे शेयर नहीं गया। हाँ एक दो बार गया था कुछ सेकंड के लिए, फिर से बायर्स एक्टिवेट हुआ, तुरंत ऊपर क्लोजिंग दे दिया, ठीक है। तो इमीडिएट अगर हम बात करें जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन, मेरे बात को आप ध्यान से सुनना, नीचे की तरफ बात करें जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन आज की डेट पे निकल के आ रहा है लगभग 103 से लेके 105। आप पूछेंगे ऐसे कैसे, 103 क्यों, 100 क्यों नहीं? तो देखिए 100 तो चलो एक बहुत अच्छा लेवल है जो कि ऑलरेडी सपोर्ट मिल चुका है, बट उसके ऊपर भी ना आज एक 103 से लेकर 105 के आसपास सपोर्ट मिल गया, because इसके पहले हमने देखा था इसी लेवल के आसपास शेयर बार बार रिजेक्ट हो रहा था, स्ट्रगल कर रहा था। तो प्रीवियस जो रेजिस्टेंस पॉइंट एक बार ब्रेक होने के बाद वहाँ पे क्या बन जाता है, एक सॉलिड सपोर्ट पॉइंट। एक बार मैं आपको थोड़ा ड्रॉ करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये सपोज आप पकड़ लीजिए 105 का लेवल, एक बार मैं आपको लिख के देता हूँ। ये 105 का लेवल शेयर आया, बार बार यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस मिल रहा है, बार बार रिजेक्ट हो रहा है, और जैसे ही शेयर में यहाँ पे ब्रेकआउट होगा उसके बाद ये जो रेजिस्टेंस वाला पॉइंट यहाँ पे क्या बन जाएगा, एकदम से सपोर्ट। तो यही मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो इमीडिएट बात करें, अगर आपको एंट्री लेना है NHPC की शेयर में तो आपके लिए बेसिकली दो एंट्री पॉइंट होगा, EP is equal to entry point. ऊपर की तरफ एक शेयर अपना जो ऑल टाइम हाई है 112 के आसपास, इसके पहले भी हमने देखा था रेजिस्टेंस कम हाई था, इस लेवल को अगर ब्रेक करके निकल गया वेरी गुड, एंट्री लीजिए। या तो नीचे की तरफ गिरावट हुआ और शेयर आपने देखा 103 से लेके 5 के आसपास पहुंच गया, मतलब जो सपोर्ट पॉइंट है उसके आसपास पहुंच गया, यहाँ पे भी आप चाहे तो एंट्री ले सकते हो, ठीक है। बट हाँ, कोई भी सिचुएशन पे मैं आपको बोलूँगा कि शॉर्ट टर्म बेसिस पे एंट्री मत लेना, अगर आपको जाना है लॉन्ग टर्म के लिए जाइए, साथ में पेशेंस भी रखिए, ठीक है। बिकॉज देखिए इसके पहले भी आपको बार बार कहा था जब शेयर फरवरी के महीने पे अपना ऑल टाइम हाई टच करने के बाद आप देख लीजिए ना, आपको वीडियो सारे मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। जब शेयर गिरते गिरते 78, 80 के आसपास पहुंच गया था, हर कोई बोल रहा था कि भाई साहब इसको सेल करो सेल करो, मैं अकेले यहाँ पे बोल रहा था कि देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल अच्छी कंपनी है, साथ ही साथ पेशेंस रखिए, इन्वेस्ट कीजिए, पेशेंस रखिए, और कुछ नहीं। अब देखिए जो लोग इन्वेस्ट किया था आज देखिए कितना अच्छा प्रॉफिट में है, प्रॉफिट एंजॉय कर रहे हैं। वही बात है कि देखिए मार्केट में पेशेंस तो आपको दिखाना पड़ेगा, जो कोई भी हो, ठीक है। बाकी दोस्तों इससे रिलेटेड अगर कोई आपका डाउट्स वगैरह है कमेंट करके क्लियर कीजिए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।